Hello friends, welcome back to my YouTube channel KNOWLEDGE GAINER। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ क्लास ट्वेल्व का A cup of Tea, जो कि कैथरीन मैन्सफील्ड ने लिखा है, उसके क्वेश्चन आंसर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे अपकमिंग एग्जाम के लिए। और हम लोग कुछ extra questions भी डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, इग्नोर ना करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आप लोग ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, ताकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोज़ अपकमिंग फ्यूचर में भी आपको मिलता रहे। और जिन्होंने भी इस लेसन का समरी अभी तक नहीं देखा है प्लीज़ देख लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, तो वहाँ से आप लोग इस लेसन के समरी को, को देख सकते हैं, जान सकते हैं लेसन में क्या है, और इसका पीडीएफ भी आप लोग को मिल जाएगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। तो सबसे पहले हम लोग टेक्सचुअल क्वेश्चन से शुरू करेंगे। ये जो Prose Section है ये आप जानते ही हैं, कैथरीन मैन्सफील्ड ने लिखा है। और यहाँ पे टेक्सचुअल क्वेश्चंस में सबसे पहले ट्रू एंड फॉल्स हैं। जैसे कि जो पहला क्वेश्चन है, Miss Smith was a very rich girl. तो जिन्होंने भी इस लेसन का एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग प्लीज़ जाकर देख लीजिए, तभी आप लोग को समझ में आएगा ये लेसन क्या है एक्चुअली। तो इसका आंसर होगा आपका फॉल्स, क्योंकि मिस स्मिथ एक पुअर गर्ल थी according to, uh, this lesson, according to Katherine Mansfield. उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में है आपका, Rosemary was very compassionate woman. अर्थात यहाँ पे कहा गया है कि रोजमेरी, अ, काफ़ी मतलब कि सहानुभूतिपूर्वक या दयालु किस्म की वुमन थी। तो जैसा कि आप लोगों ने लेसन में देखा था, पढ़ा था कि, अ, रोजमेरी ने एक पुअर गर्ल को चाय के लिए बुलाया था, तो उससे हम लोग कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि वो एक कंपेशनेट वुमन थी, यानी कि दयालु वुमन थी। तो इसका आंसर होगा आपका ट्रू, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में है आपका, Philip did not want Miss Smith to dine with them. जो फिलिप थे यानी कि रोजमेरी के हस्बैंड, वो नहीं चाहते थे कि मिस स्मिथ उनके साथ खाने पर बैठे या उनके घर पर आए। तो उन्हें ये काफ़ी मतलब कि स्ट्रेंज लगा था कि उनकी पत्नी किसी अनजान शख्स को घर में मतलब बुलाकर लाए हैं, इसलिए इसका आंसर होगा आपका ट्रू, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में है आपका, Rosemary had been married for a couple of years. यानी कि जब इस लेसन को हम लोग पढ़ते हैं तो हमें यहाँ पे पहले ही हमें, आ, स्टार्टिंग में मिलता है कि रोजमेरी और, आ, फिलिप दोनों एक कपल हैं। आंसर होगा आपका ट्रू, याद रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बी में है आपका, answer the questions in one और टू वर्ड्स। आपका पहला क्वेश्चन है, which Russian author influenced Katherine Mansfield. तो मैंने आप लोग को पहले भी बताया था समरी टाइम में कि जो, आ, कैथरीन मैन्सफील्ड हैं वो तीन शख्स से ज़्यादा मतलब कि प्रभावित हुई थी।
उनके बारे में मैंने आप लोग को डिटेल में कहा है, समरी में कहा है, तो आप लोग प्लीज़ जाकर एक बार देख लीजिए, तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका एंटोन चेखोव, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू में है आपका in which street was Rosemary shopping when she met Miss Smith. का आंसर होगा आपका कर्जन स्ट्रीट, याद रखिएगा। और ये लंदन में है, सकते हैं आप लोग, क्योंकि ये जो शॉप है ये लंदन में सिचुएटेड था। यानी कि जो पूरा कहानी है, ये पूरा लेसन ये आपका लंदन में मतलब कि 1920 यानी कि उस टाइम का, यानी कि नाइनटीन ट्वेंटीज़ के दौरान मतलब कि ये एक प्लॉट कैथरीन मैन्सफील्ड ने क्रिएट किया हुआ है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री में है आपका how many pounds did Rosemary give to Miss Smith. तो इसका आंसर होगा आपका थ्री पाउंड्स, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में है आपका what is the cost of the enamel box that Rosemary wanted to buy. यानी कि यानी कि जो बॉक्स था जो कि रोजमेरी को काफ़ी पसंद आया था, जो उन्होंने डिनाई कर दिया था खरीदने के लिए और उन्होंने शॉपकीपर को बोला था कि बाद में आकर ले लूँगी, आप वो रख दीजिए। तो वो जो आ, आपका एनामल बॉक्स था, उस बॉक्स का प्राइस था आपका ट्वेंटी एट गिनीज। यानी कि देखिए गिनीज मतलब होता है गिनी का मतलब कि करेंसी, वन गिनी फ्रैंक का मतलब होता है आपका भारतीय अगर हम लोग करेंसी के साथ कंपेयर करें तो इसका मतलब कि लगभग लगभग zero point zero zero nine six इतना मतलब कि कम होता है वहाँ पे करेंसी, मतलब एज़ कंपेयर टू इंडिया। तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे मतलब इस लेसन में एक काउंट्री के करेंसी का बात आया हुआ है, तो आप लोग प्लीज़ इस चीज़ को भी नोट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव में है आपका what is the name of the main character of a cup of tea. आप तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका Rosemary is the main character of a cup of tea, याद रखिएगा। उस तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सी की ओर। क्वेश्चन नंबर सी में है आपका answer this question in a few words each. पहला क्वेश्चन है आपका what are the names of the two woman characters in the story of a cup of tea. तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका Rosemary and Miss Smith are the two woman characters in the story a cup of tea, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू में है आपका what kind of a relationship do Rosemary and Philip share in a cup of tea. यानी कि इस लेसन में रोजमेरी और फिलिप के बीच कौन सा संबंध है, ऐसा हमें पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा आपका Rosemary and Philip are married couple in the lesson a cup of tea, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में है आपका how does Philip react towards Miss Smith. इसका आंसर होगा he immediately understands the situation when he looks at the hat and coat lying on the floor. He did not care about that Miss Smith and wants to send Miss Smith out as she belong to a poor class. यानी कि जब रोजमेरी मिस स्मिथ को यानी कि वो पुअर गर्ल को अपने घर चाय के लिए बुलाती हैं और सडनली जब फिलिप उस लड़की को देखता है तब वो मतलब कि ऑकवर्ड फील करता है या मान लीजिए अनकंफर्टेबल फील करता है, तो वो इमीडिएटली अपनी वाइफ को अकेले में बुलाकर उस लड़की को वहाँ से मतलब कि जाने के लिए मतलब कहता है, इनिशिएट करता है। तो इस तो यानी कि यानी कि फिलिप को उस लड़की को अपने घर पर पाकर मतलब अजीब सा मतलब महसूस हुआ था, तो इसलिए उसने अपनी पत्नी को उसे वहाँ से जाने के लिए कहा। क्वेश्चन नंबर फोर में है आपका who was Miss Smith, why did Rosemary send her back. तो इसका आंसर होगा आपका Miss Smith was a poor girl, Rosemary sent her back because she got jealous when Philip praised her as so pretty and lovely. याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में है आपका why did Philip disapprove of Rosemary's decision to keep Miss Smith with them. तो इसका आंसर होगा आपका Philip disapproves because Miss Smith is astonishingly pretty and that is he bowled over by her beauty and also Miss Smith do not match their standards. याद रखिएगा। तो इस तरह से आप लोग को क्वेश्चंस याद करने होंगे। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लेसन है और काफ़ी इजी भी है। तो आप लोग अगर अच्छी तरह से सामरी को पढ़ लेंगे तो आप लोग को मतलब हर एक क्वेश्चंस को करने के लिए आसान होगा, इजी होगा। तो आप लोग प्लीज़ ये सारे क्वेश्चंस को देखकर जाएँ और इसका पीडीएफ भी आप लोग को मिल जाएगा। तो पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं।